How to collab with big YouTubers. इस वीडियो में मैं तुम्हें दो मेथड्स बताऊंगा जिसे तुम YouTube पर बड़े ही आसानी से कोलैब्स कर पाओगे, और सेकंड मेथड तो ऐसा है जो कि लिटरली हर बार वर्क करता है। Starting with method number one. तो मेथड वन पर आने से पहले तीन बातें हैं जो कि हमें पता होनी ही चाहिए। बात number one is do not look for collaborations from the beginning. शुरू में जब तुम्हारा कंटेंट उतना सही नहीं होता है तुम्हें पहले वो सही करना चाहिए। मुझे अभी भी याद है 2020 में आरजी बकेट लिस्ट के उतने सब्सक्राइबर्स नहीं थे, बट कीर्ति चौके उस टाइम एनिमेशन कम्युनिटी में सबसे ज्यादा सब्सक्राइबर्स थे। कीर्ति ने आरजी के साथ उसके चैनल पर कोलैब किया एंड ये वीडियो लिटरली वायरल हो गई थी एंड आज की डेट में आरजी के एक मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। तो एक अच्छे कोलैब से काफी ज्यादा फास्ट ग्रोथ हो सकती है, बट ध्यान देने वाली बात यह है कि कीर्ति ने तो काफी लोगों के साथ कोलैब किया होगा ना, फिर आरजी ही इतना ग्रो क्यों हुआ? एंड इसका सिंपल सा आंसर है उसका कंटेंट। बट algrow उससे क्या मतलब है, कोलैब होगा तो हमारी रीच बढ़ेगी, रीच बढ़ेगी तो ज्यादा व्यूज आएंगे ना। एंड सैडली इसका जवाब है नो, और रीजन छुपा है बात नंबर टू में, यानी don't expect much from collabs. तो अगर तुम algrow और क्रिटिक काफी टाइम से देख रहे हो, you must have noticed मैंने पर्सनली शायद ही कोई कोलैब किया हो। ऐसा नहीं है कि मुझे कोलैबोरेशंस पसंद नहीं है, बल्कि I love them. The problem is एक कोलैबोरेशन करने के लिए पहले तुम्हें एक तगड़ा वीडियो आइडिया सोचना पड़ेगा, सामने वाले क्रिएटर से सिंक में रहना पड़ेगा एंड अ लॉट मोर। तो अल्टीमेटली रिजल्ट शायद थोड़ा ज्यादा है, बट इसमें तुम्हारी एनर्जी काफी चली जाती है एंड सो ये एक सिंपल सा रीजन है कि मैं उतने कोलैब्स नहीं कर पाता हूँ। बट होता क्या है, जब एक इंसान नया नया चैनल खोलता है वो वीडियो क्वालिटी पर तो काम करता नहीं है, बल्कि लोगों से सपोर्ट और कोलैबोरेशन मांगते रहता है। ऐसे में उसकी एनर्जी गलत डायरेक्शन में जाती है एंड वो ग्रो नहीं कर पाता है। बल्कि सच्चाई तो यह है कि अगर तुम्हारा कंटेंट अच्छा होगा तो यार YouTube खुद बैठा है तुम्हें प्रमोट करने के लिए, तो तुम्हें किसी से प्रमोशन क्यों चाहिए भाई। एंड देखो, कई बार हो सकता है तुम्हारा कंटेंट भी बढ़िया और स्टिल मैं ये कहूंगा कि एक बार चेक कर लेना जिससे तुम कोलैब करना चाहते हो क्या वो ऐसा करता भी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं सोचूं कि कल को मुझे कैरी मिनाटी से कोलैब करना है, तो भाई वो जनरली कोलैब्स करता ही नहीं है, तो वहां एनर्जी लगाना है स्टुपिडिटी। अब जब तुम इन तीन बातों को समझ लोगे, किसी भी यूट्यूबर से कोलैब करने के लिए तुम्हें केवल एक चीज चाहिए होगी, विन विन सिचुएशन। बट सवाल यह है कि ऐसी सिचुएशन क्रिएट कैसे की जाए, तो चलो जानते हैं इसका method number one. Okay, so method number one में भी दो तरीके के क्रिएटर्स हो सकते हैं जिनसे तुम कोलैब करना चाहते हो। वन, जिनकी रीच यानी व्यूज, सब्सक्राइबर्स और कम्युनिटी लगभग तुम्हारे जितनी है, ना ज्यादा कम ना बहुत ज्यादा, एंड इनसे कोलैब करना is easy. For example, Deepak Dahiya के व्यूज algrow से काफी सिमिलर हैं, तो let's say मैं चाहता हूं कि algrow और दीपक का कोलैब हो जाए, तो मैं सिंपली देखूंगा वो सबसे ज्यादा एक्टिव कौन से प्लेटफॉर्म पर है। अब मेरे केस में दीपक भाई Instagram पर काफी एक्टिव है, तो मैं उन्हें वहां जाकर डीएम कर सकता हूँ कि भाई यही आइडिया है और अगर हम इस पे कोलैब करते हैं तो दोनों का ही फायदा होगा। बट you know what, ऐसे केस में हाई चांसेस हैं सामने वाला इंसान मना कर देगा। देखो, फायदा नुकसान, व्यूज और सब्सक्राइबर सब अपनी जगह है, बट है तो सब इंसान ही ना यार। अब तुम खुद सोच कर देखो, तुम किसी को ना जानते हो ना तुम्हारी उससे बात हुई है, पर तुम उसे एकदम से कहो चलो भाई कोलैब कर लेते हैं सही रहेगा, कोई सेंस है इस बात का? तो what you actually need to do is build relations.
मैं दीपक भाई से काफी टाइम से बात कर रहा हूँ, बल्कि दीपक भाई क्या, I am literally in contact with a lot of YouTubers. तो अगर मैं अब उनसे कहूँ तो यार वो करेंगे ना कोलैब। एंड अगर वो मेरे से कहते हैं, इवन तो मेरे को कोलैब्स उतने पसंद नहीं है, बट अच्छे रिलेशंस की वजह से even I have to collab bro. तो the simple rule is make relations. But actual problem आती है बड़े यूट्यूबर से कोलैब करने में। एंड वैसे तो I don't believe तुम्हें केवल व्यूज के लिए कोलैब करना चाहिए, बट स्टिल सबसे ज्यादा व्यूज Big YouTubers से कोलैब करने में ही आते हैं। तो अब ये कैसे करें? ओके, सो एक बात तो क्लियर है कि कोई बड़ा यूट्यूबर हमसे हमारी व्यूज देखकर तो कोलैब नहीं करने वाला है। एंड अगर तुम व्यूज को साइड करते हो तो YouTube पर केवल एक चीज बचती है, तुम्हारे वीडियो का कंटेंट। और यही एक चीज है जिसके दम पर तुम बड़े से बड़े यूट्यूबर से भी कोलैबोरेट कर सकते हो। इसमें तुम्हें एक सिंपल सा काम करना पड़ेगा। एक तो तुम्हारा कंटेंट ऐसा होना चाहिए कि सामने वाले यूट्यूबर को देखते ही पसंद आ जाए एंड वो उसमें इंटरेस्टेड हो। इसके बाद तुम्हें देखना पड़ेगा कि सामने वाले यूट्यूबर की नीड्स क्या है। मे बी तुम उसे कोई ऐसा तगड़ा आइडिया पिच कर सकते हो जिससे वो तुमसे कोलैब करने को तैयार हो जाए। तुम उसे इवन अपनी सर्विसेज भी प्रोवाइड कर सकते हो, जैसे कि वीडियो एडिटिंग, सबटाइटलिंग, थंबनेल बनाना या कुछ और जो भी उसकी नीड हो। इसके बाद तुम उसे या तो Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हो या ईमेल भी यूज कर सकते हो, बट देख लेना वो केवल बिजनेस मेल ना हो, वरना वो यूट्यूबर तुम्हारे मेल्स को नहीं देख पाएगा। तो ये ढूंढकर उसे एक प्रोफेशनल मैसेज डालना कि मैं ये करता हूँ एंड मेरे पास ऑफर करने को ये चीज है, if you are interested हम कोलैब कर सकते हैं। अब ध्यान रखना, अगर तुम्हें एक बार में रिप्लाई नहीं आता है, तुम एक या एट मैक्स उसे दो बार रिमाइंड करा सकते हो। इससे ज्यादा करोगे तो वो इरिटेट हो जाएगा, फिर भूल जाना कोलैबोरेशन। तो ये तो हुआ मेथड नंबर वन, जो कि शायद काम करे शायद ना करे, but method number two literally हमेशा काम करता है। बट मेथड नंबर टू से पहले मैं जरा फर्स्ट मेथड को सम अप कर देता हूं। तुम्हें देखना है कि क्या तुम्हारा कंटेंट लेवल तगड़ा है भी या नहीं, फिर देखना सामने वाले यूट्यूबर की नीड क्या है कि तुम कैसे सिचुएशन को विन विन बना सकते हो। सही बताऊं तो खुद को सामने वाले की जगह रखना एंड सोचना कि तुम्हें कोलैब करने के लिए क्या चाहिए होता, साथ में फोकस ऑन रिलेशंस जो भी हो। Now let's talk about a method जो कि हमेशा काम करता है। देखो, अगर तुम्हारा ड्रीम ही किसी यूट्यूबर से कोलैब करना है तो एक अलग बात है, उसके लिए तुम्हें मैंने अब तक जो भी बताया वही फॉलो करना पड़ेगा। बट अगर तुम्हें कोलैब केवल व्यूज के लिए करना चाहते हो तो bro here's my advice. Critic पर मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं एंड एक्चुअल कोलैब केवल कुछ ही यूट्यूबर से किया था, बट स्टिल मैंने टाइटल में काफी सारे बढ़िया बढ़िया यूट्यूबर्स का नाम यूज किया हुआ है। एंड क्या उन वीडियोस पर व्यूज आए? बिल्कुल हाँ, because ये भी एक तरीके से कोलैब ही होता है जहां तुम किसी नॉन क्रिएटर के पर्सोना को अपने वीडियो में यूज करते हो। एंड अगर तुम एक अच्छी वीडियो बनाते हो, सामने वाले इंसान को डिफेम वगैरह नहीं करते हो, तो वो भी खुशी होगा, because कहीं ना कहीं तो उसकी भी पब्लिसिटी हो रही है ना। ऑनेस्टली अगर तुम मेथड टू को सही से यूज करते हो तो इसमें इवन मेथड वन से भी ज्यादा व्यूज आने वाले हैं, because इसमें सारे वीडियो कंटेंट पर कंट्रोल तुम्हारा होगा ना। बट अगेन ज्यादा व्यूज तो आएंगे, बट ओनली if अगर तुम इस मेथड को सही से यूज कर पाते हो। तो लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक करो, मैंने काफी डिटेल में बताया है कि कैसे तुम नोन टेक्निक का यूज करके वायरल जा सकते हो। बाकी कमेंट करना थ्री जीरो जीरो एट, मुझे पता तो चले तुमने वीडियो पूरी देखी भी या नहीं।